Hi everyone, welcome back to the my channel. My name is Anil और Vue.js की इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि हम एक 404 page कैसे बना सकते हैं। सो, सबसे पहले इस वीडियो के पॉइंट्स दिखा देता हूँ मैं आपको। इस वीडियो के चार पांच पॉइंट्स हैं। सबसे पहले 404 page होता क्या है और उसके लिए हम एक 404 एक कंपोनेंट बनाएंगे, उसको इंपोर्ट करेंगे main.ts file के अंदर, बाद में उसके लिए एक राउट बनाएंगे और उसको हम टेस्ट करेंगे। ऑलराइट, सो सबसे पहला क्वेश्चन 404 page होता क्या है। देखिए 404 page का सीधा सा मतलब होता है कि अगर हमारे पास कोई ऐसा राउट मैं ओपन करने की कोशिश कर रहा हूँ जो एग्जिस्ट नहीं करता। फॉर एग्जांपल अगर मैं होम पे जाता हूँ तो यहाँ पे देखिए होम पे कुछ डाटा है मेरे पास, अबाउट के ऊपर भी कुछ डाटा है मेरे पास और लॉगिन के ऊपर भी। और लेट से अब मैं लिखता हूँ एक नॉर्मल सा यूआरएल, लेट से मैं टेस्ट मैंने यहाँ पे डाल दिया, ऑलराइट, और ये एग्जिस्ट ही नहीं करता, तो यहाँ पे कुछ भी नहीं दिख रहा। तो उस टाइम पे अब यूज़र को कैसे पता चलेगा कि ये एक्चुअली इसका सही में डाटा है या फिर कोई ऐसा डाटा है जो एग्जिस्ट ही नहीं करता। तो उस केस के अंदर हम एक यहाँ एक बाय डिफ़ॉल्ट page दिखा देंगे, ठीक है, 404 page या फिर कुछ दिखा देंगे कि ये page एग्जिस्ट नहीं करता या कुछ भी, एक नॉर्मल page बनाएंगे और जब भी कोई भी राउट मैच नहीं होगा तो ये वाला page ही ओपन होगा। ऑलराइट, सो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जैसे कि मैंने आपको बताया कि मैं फोर फोर एक कंपोनेंट बनाता हूँ। सो कंपोनेंट बनाने के लिए मैं जाऊँगा कंपोनेंट्स में और यहाँ पे एक न्यू फाइल बनाता हूँ और न्यू फाइल के अंदर मैं कुछ भी लिख सकता हूँ। लेट्स से 404 कंपोनेंट, राइट, ये नाम रख सकते हो या फिर चाहो तो आप ये रख सकते हो page not found, जो भी आपको ठीक लगे वो आप रख सकते हो, डॉट व्यू। राइट, और जैसे ये बन जाएगा तो इसके लिए आपको सबसे पता है कि एक कंपोनेंट बनाने के लिए हम एक टेम्पलेट लेते हैं और उसके अंदर हम कुछ एच वन टैग दे सकते हैं और यहाँ पे ले सकता हूँ page not found. Right, so और यहाँ पे हम बेसिकली लिख सकते हैं एक और टैग लगा के भी, let's say go to home page. Alright, और इसके बाद में हम यहाँ पे एक राउटर लिंक दे सकते हैं चाहो तो। इसको क्लोज करेंगे राउटर लिंक को और यहाँ पे मैं होम लिखूँगा और यहाँ पे मैं टू लिखूँगा, टू के अंदर बाय डिफ़ॉल्ट यूआरएल दे दूँगा। राइट, और उसके बाद मुझे एक थोड़ी सी स्क्रिप्ट भी लिखनी है यहाँ पे और इसके अंदर मैं एक नाम दूंगा और नाम होगा हमारे page का, चाहो तो आप कुछ भी दे सकते हो, मैं इसका नाम और फाइल का नाम सेम रखूँगा, page not found. परफेक्ट। अब इसको हमारा नेक्स्ट स्टेप कहता है कि हमें इसको इंपोर्ट करना है main.js के अंदर। सो main.js के अंदर जाएंगे, जो हमने यूजुअली नॉर्मल page को इंपोर्ट कर रखा है उसी तरीके से हम यहाँ पे भी इसी को इंपोर्ट करेंगे, ठीक है। इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ इंपोर्ट करने के लिए।
परफेक्ट। और अब आती है हमारी लास्ट बात कि जब हमें यहाँ पे इसका यूआरएल देना होता है तो इसके यहाँ पे जो पाथ आता है ना, तो पाथ यूजुअल पाथ नहीं देते हैं हम, जैसे कोई भी यूआरएल देंगे हम यहाँ पे देंगे स्टार। स्टार का मतलब ये अगर ऊपर से कोई भी मैच यूआरएल मैच नहीं हुआ तो ये वाला पेज खोल दे। और इसके ऊपर कंपोनेंट कौन सा खोलना है, यूज़र page not found वाला कंपोनेंट ओपन करना है। ऑलराइट, और ऑब्वियसली यहाँ पे हमारा एक कोमा आ जाएगा। सो, अब आते हैं हम यहाँ पे और देखिए अगर मैं अब यहाँ पे आ रहा हूँ, क्योंकि मेरा टेस्ट यूआरएल है तो मुझे ये दिख रहा है होम के ऊपर ठीक चल रहा है, अबाउट अस, लॉगिन सब ठीक चल रहा है। और अगर अब मैं अब जाने की कोशिश करता हूँ लेट्स से सेटिंग्स पेज के ऊपर जो एग्जिस्ट नहीं करता है, ठीक है, तो यहाँ पे आ गया page not found और यहाँ पे आता है गो टू होम। चाहो तो आप यहाँ से भी जा सकते हो, चाहो तो आप यहाँ से भी जा सकते हो होम के ऊपर, ठीक है। तो इस तरीके से हम एक नॉर्मल होम यूआरएल बना सकते हैं। कुछ कन्फ्यूज़न है आपको तो मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। आप ध्यान रखना है आपको एक चीज़ का कि जो आप ये 404 वाला कंपोनेंट लगा रहे हो, जो आपको टॉप पे नहीं रखना, अगर आप टॉप पे रखोगे तो ये आपको प्रॉब्लम करने वाला है। ऑलराइट, तो मैं हमेशा इसको कोशिश करो कि ये हमेशा लास्ट के अंदर ही रहे। ऑलराइट, बिकॉज लास्ट के अंदर ही ये सबसे सुटेबल रहता है। सो बाय बाय, वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।